नमस्कार bhaiyaji kahin में आपका एक बार फिर से स्वागत है। बातचीत के सिलसिले को जोड़ने के लिए आज मैं स्टूडियो में मौजूद हूं, जनता के साथ मौजूद हूं। आप ये सोच रहे होंगे कि स्टूडियो में क्यों, ये कभी-कभी बात जो है स्टूडियो के अंदर से भी होती रहनी चाहिए, राब्ता कायम रहना चाहिए। और जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे आपका परिचय भी कराऊंगा और जो हमारी जनता बैठी है उसका भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं मैं। Thank you so much. वैसे स्टूडियो के अंदर बैठी हुई जनता भी बहुत अच्छी लगती है मुझे, लेकिन यकीनन सब बातचीत का सिलसिला जोड़ेंगे। प्रधानमंत्री ने नीति आयोग की बैठक में एक बात कही जो बहुत महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि यह बदलाव का समय है या यह दशक है और हमें अपॉर्चुनिटीज जो हैं, अवसर जो हैं, उनका लाभ उठाना चाहिए। सवाल यहीं से उपजा कि दो हज़ार सैंतालीस की अगर हमें तैयारी करनी है या हम तैयारी कर रहे हैं, यानी उसकी बैकग्राउंड तैयार है, फाउंडेशन रखी हुई है या फाउंडेशन रखनी है, तो क्या-क्या जरूरी है और क्या कैसे करेंगे, कैसे सपना देखें और कैसे सपने को पूरा करें, क्योंकि सपना वही अच्छा जिसके लिए आगे बढ़ें और पूरा कर सके। सही कहा ना मैंने? बहुत बहुत शुक्रिया। मेहमान हमारे साथ जो मौजूद हैं सिद्धार्थ यादव जी, जो आज बीजेपी का जिम्मा संभालेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया Siddharth ji, thank you so much. Maluk Nagar ji आज हमारे साथ मौजूद हैं, एक्स एमपी हैं, स्पोक पर्सन हैं राष्ट्रीय लोकदल के। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much साहब। हमारे पुराने प्रवक्ता जो अक्सर हमारी डिबेट में शरीक होते रहे, Arvind Vajpayee ji, chief spokesperson Lok Janshakti party के, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much sir. Alok Sharma ji, जिनका ताल्लुक हमारी फुटपाथ की डिबेट से भी है और बड़े अच्छा बोलते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया Alok ji, thank you so much. Congress का जिम्मा संभालेंगे। और अखिलेश कटियार जी, समाजवादी चेतना के समाजवादी प्रवक्ता हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much जी। वैसे तो मैं प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री की बात को मैंने रख दिया, लेकिन rahul gandhi ने भी लोकसभा में भी बोला इस बात को कि चक्रव्यूह देखा है, पद्मव्यूह, उसका एक, एक जो उदाहरण है वो पद्मव्यूह है। लेकिन है तो सवाल ये कि हमने सपना कैसे देखा है, सैंतालीस तक का सपना कैसे देखा है, और सैंतालीस के सपने को पूरा करने के लिए तमाम कंपोनेंट्स मौजूद हैं, आर्थिक कंपोनेंट्स हैं, सोशल कंपोनेंट्स हैं, तमाम देश की सामने की रचना रखी हुई है। तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहूंगा कि कांग्रेस के आलोक जी से ही मैं शुरुआत करना चाहूंगा। आलोक जी, मैं शुरुआत करूं आपसे? तो आलोक जी, दो हज़ार सैंतालीस में आप क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, आपकी पार्टी क्या कंट्रीब्यूट कर रही है, आप कैसे देख रहे हैं कि दो हज़ार सैंतालीस में bharat कैसे विश्व शक्ति बनेगा और कैसे तैयारी होगी?
जरूर।
देखिए, मैं समझता हूं कि देश को विश्व शक्ति बनना चाहिए और उसके लिए तमाम आधार भी होने चाहिए, लेकिन पिछले दस वर्षों का जिस तरह का इतिहास रहा है, जिसके अंदर तमाम चीज़ें नकारात्मक होती चली गई हैं और उसकी शुरुआत उस चक्रव्यूह से ही होती है और चक्रव्यूह लाल किले की प्राचीर से शुरू होता है जब देश के प्रधानमंत्री वहां से झूठ बोलते हैं, जब झूठ बोलकर देश के प्रधानमंत्री आगे बढ़ते हैं, जब देश के प्रधानमंत्री देश को हिंदू मुसलमान में अस्सी बीस में ईदगाह और तमाम चीज़ों में बांटने का प्रयास करते हैं, तो वहीं से शुरुआत होती है। हमारे समय में आरटीआई हो, सूचना का हमने अधिकार दिया, शिक्षा का अधिकार दिया, मनरेगा दिया, फूड सिक्योरिटी बिल दिया, तमाम चीज़ें दी, लेकिन उसके बाद दस वर्षों में केवल और केवल देश के अंदर विभाजन की नीति रही, चाहे वो अर्थनीति हो, चाहे विदेश नीति हो, चाहे सामाजिक नीति हो। आज बीजेपी के ही तमाम लोग कह रहे हैं, एक विधायक, पूर्व विधायक, उन्होंने कहा कि इतना भ्रष्टाचार हमने कभी नहीं देखा। आज पुलिस ही पुलिस को भ्रष्टाचार के आरोप में अरेस्ट करती हुई चली जा रही है। पुल जो हैं वो तमाम गिरते चले जा रहे हैं, रेल के हादसे लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। पिछले पचास दिन में दस से ज़्यादा आतंकी घटनाएं हो गई हैं। और कल तो एक कमाल ही हुआ कि हिंदुस्तान के पूरे मीडिया के साथियों को संसद में एक कमरे में ठूंस दिया गया। तो कहीं ना कहीं आवाज़ को किस तरह से दबाने का काम हुआ। और आज हालत यह है कि पिछले महीने एक रिपोर्ट आई कि चौरासी प्रतिशत बच्चे मॉल न्यूट्रिशन से हैं, कुपोषण के शिकार हैं। केवल नारे देने से विश्व गुरु नहीं बनेगा कोई। रोज आए दिन पेपर लीक होंगे और आप कहेंगे साहब हम विश्व गुरु बनेंगे, कैसे होगा?
Thank you so much sir.
बत्तीस रुपए, बत्तीस रुपए पर कैपिटा पर किसान की आमदनी घटकर दस सत्ताईस पर आ गई।
Opening remark.
भाषण था कि किसान की आय 2022 में डबल हो जाएगी, अब सैंतालीस का सपना। सपनों में देश नहीं जी सकता है।
Right sir, मैं आपको बोलने का दोबारा भी समय दूंगा।
कारण क्या है कि सपनों के ऊपर जीएसटी नहीं लगता और सपनों में देश को नहीं रखा जा सकता।
जी, सपनों को देश में नहीं रखा जा सकता, सपनों पे जीएसटी नहीं लगता। मैं बिल्कुल बराबर आपका पार्टिसिपेशन भी लूंगा और तमाम सारे युवा भी बैठे हैं, बुजुर्ग भी दिख रहे हैं और मध्य आयु वर्ग की और गृहिणियां भी दिख रही हैं और प्रोफेशनल्स भी हैं। बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। मैं यकीनन आ, उन्होंने कहा कि अगर उसकी उनकी बात को समराइज कर दूं तो उन्होंने कहा कि 10 साल से ऐसा है, यानी उससे पहले गाड़ी पटरी पे थी देश की और गाड़ी दौड़ रही थी फटाफट, लेकिन ये जो 10 साल हुए गाड़ी इसी में गड़बड़ाई और इसी से सब कुछ बिगड़ा। तो मैं आपके ऊपर बाद में आऊंगा, लेकिन बीजेपी का ओपनिंग रिमार्क। जी
देखिए, सबसे पहले तो कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता ने हमारे देश के लाल किले किले के प्राचीर से प्रधानमंत्री ने क्या बोला उसका उल्लेख उन्होंने शुरुआत में अपने किया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने झूठ बोला।
लाल किले की प्राचीर से बोला। जिस विकसित भारत की हम चर्चा कर रहे हैं उसका जिक्र भी देश के आजादी के 75 वर्ष पूरा होने पर देश की लाल किले की प्राचीर से देश के प्रधानमंत्री ने किया। देश को पांच प्रण देने का काम किया। यह कहा कि दो में यह भारत सपना देख सकता है कि हम एक विकसित भारत हो सके, तो वो भी लाल किले की प्राचीर से किया। पर आलोक जी के घर में टीवी दूसरा होगा, क्योंकि मैं 2014 से लेकर के 2022 तक उन्होंने क्या क्या बोला मैं उसका अगर सोचूं तो मुझे तो समझ में नहीं आता। 2014 में उन्होंने बोला था जनधन का अकाउंट, 2014 में उन्होंने मेक इन India बोला, 2014 में उन्होंने स्वच्छ भारत बोला, हकीकत बनी। 2015 में उन्होंने बोला कि 18,500 गांव में देश में बिजली पहुंचे, आजादी के बाद हम बिजली नहीं पहुंचा पाए गांव में, हकीकत बनी। ओआरओपी बोला, हकीकत बना। सबके लिए आवास बोला, 3 करोड़ आवास बने। 2016 में उन्होंने बीपीएल के लिए 1 करोड़ हेल्थ कार्ड बोले, वो हकीकत बना। 2017 में उन्होंने पूर्वी हिस्सों का विकास बोला, वो हकीकत बना। 2018 के अंदर उन्होंने किसान की आय की लागत को 1.5 गुना बढ़ाने की बात करी, वो हकीकत बना। 2019 के अंदर उन्होंने खुले में शौच से मुक्त भारत को करने की बात कही, 11 करोड़ से ऊपर टॉयलेट्स बने, वो हकीकत बनी। 2020 में उन्होंने डिजिटल India का मिशन बोला, वो हकीकत बना। 2021 में उन्होंने गति शक्ति बोली, वो हकीकत बनी। 2022 में उन्होंने 75 अमृत सरोवर की बात करी, पांच प्रण की बात करी, वो भी हकीकत बनेगा। इनको नहीं समझ में आएगा, इनके बाद वो पल्ले नहीं पड़ने वाली, क्योंकि इनके काल की अगर बात कर दी जाए, इनके काल की बात कर दी जाए तो बहुत से युवा और खास तौर से जो मध्यम वर्गीय लोग या जो बुजुर्ग साथी बैठे होंगे उनको याद होगा 2004 से 14 के बीच में भारत की economy का क्या हाल हो गया था। 6 महीने की फॉरेन रिजर्व बची थी, 24% का ग्रॉस नॉन प्रॉफिट जीएनपी था हमारे देश में, नॉन परफॉर्मिंग एसेट 24% पे इनके काल में। आज वो 17 महीने पे हमारी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है। आज देश जब वहां पे सिंगल डिजिट में सिंगल डिजिट में ग्रोथ रेट थी, डबल रेट में इन्फ्लेशन था, आज डबल रेट में ग्रोथ रेट की ओर हम सोच पा रहे हैं। 8% से ऊपर हमारी ग्रोथ रेट है और 5% से पीछे इन्फ्लेशन है।
राइट,
यह 10 साल के अंदर हमने करके दिखाया।
आ
इनका टीवी में वो नहीं दिख पा रहा तो हम क्या कर सकते हैं?
टीवी में क्या दिख पा रहा है वही बता देता हूं। देश के प्रधानमंत्री ने लाल किले के, नहीं नहीं जरूरत नहीं, मैं उत्तर दे रहा हूं, उत्तर का उत्तर दे रहा हूं।
नहीं नहीं, नहीं वो, वो जज्बाती होने की जरूरत नहीं है। हाँ हाँ बस।
देश के प्रधानमंत्री ने लाल के लाल किले की प्राचीर से बोला, मैंने धारा 370 हटा दी। मुझे आज तक कागज नहीं मिला है कि धारा 370 इस संविधान का अब हिस्सा नहीं। उसके अंदर दो परि, दो परिवर्तन दो परिवर्तन किए, और अगर किसी को मिला हो तो सबके हाथ में मोबाइल है, वो कोई भी मुझे बताए उसमें आर्टिकल 370 के बारे में जो सेंटेंस है वो क्या कह रहा है।
अब ये क्या है,
Using the powers of article 370 we are making these two changes.
ये चेंजेस आप कर लेते, 70 साल आपके पास थे, आप कर लेते चेंजेस।
अब मैं वही कह रहा हूं, हमने 36 चेंज किए। अरे भाई सुने ना, देखिए मैं आपके बीच में नहीं बोला, मैं आपको बीच में नहीं बोला। हमने 36 चेंज किए ऐसे, और ये तो अमित शाह जी ने संसद में खड़े होकर कहा, दो प्रधानमंत्री होते थे क्या हटे कि नहीं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट होता था वहां पर, उनको किया कि नहीं किया। अब मैं आपको चैलेंज करता हूं, आप कहते हैं धारा 370 हट गई, मुझे 50 गज जमीन दिलवा दीजिए जम्मू में, मैं लेना चाहता हूं, और प्रतीक भाई के साथ ज्वाइंट नाम पे लेना चाहता हूं।
अगर किसी के अंदर हिम्मत है तो।
एक प्रतीक जी छोटा सा जवाब,
इतने दिनों के बाद ये नया पुरस्कार है मेरे लिए।
दूसरी चीज, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट प्रतीक भाई, अभी इन्होंने कहा make India, startup India, बैठअप India, let up India.
ठीक, हाँ हाँ,
अरे चाइना से चार गुना इंपोर्ट बढ़ गया, ये मेक इन India कहां चल रहा है? आप बार बार कहते हैं कि साहब पूर्वी, हमने बहुत पूर्वी India का विकास कर दिया।
छोटा जवाब,
अरे मणिपुर का हाल देखिए जाकर, हमारी बेटी बहनों के साथ क्या हुआ वहां पर।
छोटा जवाब,
राइट सर,
आप नॉर्थ ईस्ट India की बात करते हैं, इन्होंने तो
छोटा, एक छोटा प्रतीक जी, छोटा जवाब, एक छोटा जवाब,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, of course I will give you
Modi ji ने तो मोदी जी
बिल्कुल छोटा
chance, of course I will
ने तो
जवाब, बस
give you chance and then other panelist.
Modi ji ने तो यह भी कहा था,
एक छोटा जवाब, दस सेकंड लूंगा।
हाँ जी,
मोदी जी ने तो यह भी कहा था कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए अकाउंट में आएंगे। मोदी जी ने तो सौ स्मार्ट सिटी भी कहा था, एक का नाम जरूर बता के जाइएगा।
अब आप एक छोटा जवाब देने दीजिए, वो बात।
राइट,
हर स्मार्ट सिटी के अंदर क्या हाल हो रहा है, अयोध्या में क्या हाल हुआ है, मोदी जी ने तो
मैं मैं बिल्कुल आ रहा हूं, मैं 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 आ रहा हूं, बिल्कुल। देखिए सवाल तमाम डिबेट की तरह भटकेगा नहीं। हाँ हाँ,
अब इनने बात करी धारा 370 पे, इनने बोला, इनने बोला बहुत महत्वपूर्ण है, सुनिए, इनने बोला कि देश में हमने धारा 370 नहीं हटाई, तो कोर्ट में क्या चाय पकौड़ी खाने गए थे?
नहीं हटाई। कौन गया था?
तीन साल से केस लड़ रहे हैं, तीन साल से केस लड़ रहे हैं, तीन साल से केस लड़ रहे हैं कि ये धारा 370 तो गलत हटाई गई, संविधान का ऐसे ये संशोधन नहीं कर सकते थे, ये तो इनका मुंह बिल्कुल गलत था।
अरे मैं, मैं वही कह रहा हूं, मैं उत्तर देता हूं। अरे भाई अगर मैं कह रहा हूं, अरे भाई सत्रह केस, प्रतीक भाई, प्रतीक भाई सत्रह केस सुप्रीम कोर्ट में ये चल रहे हैं, नहीं नहीं हटाने के भी चल रहे हैं, और सत्रह केस, सत्रह केस आज भी स्टैंड कर रहे हैं।
आप सुन लीजिए जवाब। दूसरी बात, पूर्वोदय में इन्होंने बात करी। अब देखिए प्रतीक जी, अगर ऐसे ही चलता रहेगा तो मैं भी बीच में बोल सकता था, मैं भी बीच में बोल सकता था अगर ये ऐसे ही
नहीं
अगर धारा
चलता रहेगा।
नहीं नहीं, मैं आलोक जी, आलोक जी,
तीन सौ सत्तर हट गई तो केस
अब मेरे
आलोक जी,
क्यों चल रहे हैं फिर?
को दस सेकंड में बात पूरी नहीं होगी तो कैसे होगा?
आलोक जी, युवा को मिलना चाहिए मौका पूरा, बोले।
हाँ, अकेला युवा हूं यहाँ पे, दो सौ, दो हजार सैंतालीस का मैं ही देखूंगा
हाँ
युवाओं को भी झूठ बोलना पड़ेगा क्या?
viksit bharat. सुनिए बात, बात, अरे विकसित, अब बात भी नहीं सुनेंगे। अब मैं
हाँ
नहीं नहीं झूठ
अंतिम बात बोल रहा हूं और
हाँ,
बोला जाएगा तो प्रतीक रोका जाएगा।
गंभीर बात है। अब देखिए,
नहीं नहीं, बिल्कुल झूठ बोलेंगे मैं पकड़ लूंगा, बिल्कुल पकड़ लूंगा,
सत्रह केस में
अरे
मैं
से नौ केस वो है कि धारा तीन
दो घंटे
मैं
सौ सत्तर हटाई।
अभी
जरूर पकड़ लूंगा आलोक जी, जैसे
एक मिनट प्रतीक जी,
प्रतीक जी,
वकील खड़े हैं यहां पे।
प्रतीक प्रतीक जी मैं केवल एक सेंटेंस बोलूंगा, दूसरा नहीं बोलूंगा, एक सेंटेंस बोलूंगा मैं।
प्रतीक जी, प्रतीक जी, प्रतीक, ये कैसी बात हुई प्रतीक जी, बताइए आप।
सत्रह केस में से नौ केस ये हैं कि धारा तीन सौ सत्तर हटाई जाए। अगर वो धारा तीन सौ सत्तर हट गई तो वो नौ के नौ केस क्यों चल रहे हैं?
देखिए
370 पे सुप्रीम कोर्ट में जो बहस और तमाम चले तो वो क्या था, वो देश में सब देख रहे थे, तो वो सवाल जवाब मालूम है सब।
जी,
ये देश ना तो उसके आंखें ऐसा बंद है और ना तो कान बंद है। तो जो 370 पे उन्होंने बात कही, इस देश में सुप्रीम कोर्ट में बहस चली लंबी, पूरे देश ने नहीं पूरी दुनिया ने देखी उसे, तो वो सबको मालूम है, उदाहरण देने की जरूरत नहीं ना।
हाँ बिल्कुल।
तो कम टू पॉइंट।
अब मैं अपनी बात पूरी कर देता हूं।
जी जी,
देखिए, मैं पेशे से खुद भी सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करता हूं।
राइट
370 की पूरी सुनवाई मैंने सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर के सुनी है, स्वयं सुनी है।
जी,
370 धारा हटाने के लिए हमारी सरकार ने जो ये लोग कुकर्म करके गए थे ना, पूरा शो हो सकता है 370 पे, कैसे इन्होंने क्या बदला संविधान के अंदर, किसको छुपा दिया गया, कहां जम्मू कश्मीर की लाइब्रेरी से संविधान की ओरिजिनल प्रति लानी पड़ी, उसको बदलने के लिए क्या कुछ करना पड़ा, मैं उसमें नहीं जाऊंगा। एक बहुत महत्वपूर्ण बात इनने बोली, अभी एक्सपोज कर देता हूं आलोक शर्मा जी को। इनने बोला नॉर्थ ईस्ट में क्या हुआ, पूर्वोदय की बात ये कर रहे थे। दस साल से इनके सांसद, इनके देश के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी आसाम से सांसद थे।
इनके देश के प्रधानमंत्री,
दस, दस साल हमारे देश के
हमारे देश के,
भाषा है इन लोगों की।
प्रधानमंत्री, हमारे देश के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी, इनकी पार्टी के हमारे देश के प्रधानमंत्री दस साल से आसाम से राज्यसभा के सांसद थे, प्रधानमंत्री रहते हुए आसाम नहीं जा पाए।
हमारे देश के प्रधानमंत्री करेक्ट कर दिया, हमारे देश के।
यह था नॉर्थ ईस्ट का मॉडल।
लेकिन एक भी मन, लेकिन एक भी मणिपुर नहीं हुआ, लेकिन एक भी मणिपुर नहीं हुआ, एक भी मणिपुर नहीं हुआ, एक भी मणिपुर नहीं हुआ।
यह नॉर्थ ईस्ट में ये लोग किया करते थे। पूरे नॉर्थ ईस्ट में, पूर्वोदय में कभी इन्होंने विकास नहीं किया, यह इनकी सच्चाई थी। और यहां टीवी पे खड़े होकर के बात बोलते हैं, दो मिनट तक झूठ बोलते रहे, पुलिस बन के मुझे पकड़ना होता ना, आप बोल ही नहीं पाते।
लेकिन उत्तर प्रदेश में हुआ कि नहीं हुआ?
आप, आप बोल ही नहीं पाते।
वेरी मैंने ऑफ कोर्स ऑफ आलोक जी बोलिए
मैं कह रहा हूं उत्तर प्रदेश में हुआ कि नहीं हुआ? या
मेरा ये मानना है कि हमारे पास ऐसे
एक मिनट और आराम से, आराम से। क्या करते हो बेटा?
कॉलेज स्टूडेंट जब
कॉलेज स्टूडेंट। कहाँ? यहाँ पे दिल्ली में, नोएडा में।
नोएडा में,
जी, कहाँ के रहने वाले हो?
गाजियाबाद।
गाजियाबाद के। बोलो
मेरा ये मानना है कि हमारे पास इस वक्त ऐसे लीडर हैं जो हमको अच्छी दिशा में लेकर जा रहे हैं आगे। क्या बाकी ऑपोजिशन पार्टीज के पास ऐसे लीडर्स हैं जो फेस बन के कंट्री का हमें अच्छी दिशा में ले जाएं?
जी, यह सवाल रखा इन्होंने कि दो हज़ार सैंतालीस में लीड करने के लिए क्या हमारे हमारे पास लीडर हैं, क्या हमारे पास विपक्ष में ऐसे लोग मौजूद हैं जो विजनरी हो या विजन के साथ चल रहे हो या एक सपना देख रहे हो, या उन्होंने दो हज़ार सैंतालीस का या सत्तावन का या साठ का दो हज़ार साठ का कोई विजन देश के सामने मैप, रोड मैप रखा हो। इनका कहना है कि बीजेपी के पास एक लीडर है। कटियार साहब, समाजवादी पार्टी।
प्रतीक जी, बहुत अच्छा सवाल इस नौजवान ने रखा। हम एक बात जानते हैं कि ये देश नेताओं से चलता है, लेकिन उससे पहले नीतियों से चलता है। देश को नेताओं से ज्यादा सही नीतियों की जरूरत है और सही नीतियों का नेतृत्व करने वाला आदमी को हम अच्छा नेता कहते हैं। एक बात, आप सब लोग हैं, आपके जीवन में क्या इस देश में गरीब और अमीर के बीच में दूरी घटी है क्या? अगर इस बीते 10 साल में हमने घटाई होगी तो हम आने वाले 20 साल में और घटाएंगे। क्या श्रम का सम्मान बढ़ा है? ये सवाल है मेरे आपसे। मानसिक श्रम और शारीरिक श्रम दो अलग तरीके के श्रम होते हैं। एक मानसिक श्रम करता है, एक शारीरिक श्रम करता है। दोनों के कीमत में कितना बड़ा भेद हो गया है। क्या इस भेद को रहते इस देश को विकसित राष्ट्र बनाया जा सकता है? मैं ये बेसिक सवाल कर रहा हूं। हम ऊपर बहस कर सकते हैं, लेकिन अगर हम बुनियाद में नहीं गए और हम विकसित देश की बात करते हैं, एक आदमी को करोड़ रुपए डेली कमाता है, एक को तेईस रुपए मिलते हैं, असमानता इतनी है।
असमानता। हम्म,
क्या हमने शिक्षा के ढांचे में कोई इतना बदलाव किया है? आप सब लोगों के संबंध गांव से हैं, क्या वहां पे ऐसी शिक्षा है जिसमें 20 साल के बाद जो बच्चा आज पैदा हुआ है वो विकसित भारत का नागरिक बन सके? क्या ऐसी स्वास्थ्य सेवाएं हमने विकसित कर ली हैं जहां पे हम ये कह सके कि हमारी जिंदगी सुरक्षित है, कोई भी दिक्कत होगी हम सरवाइव करेंगे, मेरा देश मेरे साथ है।
वेरी वेल सब
हमने टैक्स का सिस्टम जो बनाया है, हम विकसित देशों के तर्ज पे इस देश के आम आदमी से टैक्स लिया जाता है, क्या सुविधाएं दी जा रही हैं वैसी? अगर ये ढांचा सही चल रहा है, ये सवालों के जवाब आपको ढूंढने हैं। अगर ये सवाल जवाब नहीं मिलेंगे तो देश कोई जादू की छड़ी से विकसित देश नहीं बनेगा। और अगर कोई झूठा सपना बेच रहा है तो निश्चित तौर पे आप लोगों की आंख पे पट्टी बांधने का काम किया जा रहा है।
जी, कटियार साहब बहुत बैलेंस बोला, मैं आपकी बैलेंस बोला,
झूठी बातें, झूठे सपने से देश को विकसित नहीं बनाया जा सकता।
मैं बैलेंस बोला जी। क्वेश्चन है आपका, मैं बिल्कुल मैं जा रहा था मलूक साहब के पास। जी जी, आपका नाम, खड़े हो जाए अच्छा लगेगा। जी
जी मैं बीनू चौहान हूँ और सर मेरा क्वेश्चन आप ही से है।
जी प्लीज प्लीज
आपके जितने क्वेश्चंस थे वो सारे के सारे वैलिड क्वेश्चंस हैं, बट मेरा आपसे एक सवाल है कि जिस पार्टी के एक ही परिवार के पांच लोग सांसद हों उसमें आप लोगों का क्या विजन है सर?
प्लीज पूछिए ना।
आप लोग कैसे देख रहे हैं कि अगर एक परिवार का पांच सांसद, समझ रहे हैं आप, बहुत बड़ी बात है, तो आप लोग क्या काम कर रहे हैं कि परिवारवाद कैसे खत्म करेंगे? विजन आपका कहाँ जा रहा है?
मतलब आप मानती दो में एक बाधा यह भी है कि परिवारवाद से राजनीति को मुक्त होना चाहिए, leadership मुक्त होनी चाहिए।
Definitely, definitely, certainly, certainly.
जी
2024 में भी यही वादा है,
नहीं,
जी नहीं ठीक है,
सवाल का
जो जो Chauhan में
let him reply, let him reply. लेकिन सवाल आपने मूलभूत बने, वो नागर साहब आपके पास रहेंगे, जहां पे इन्होंने शुरू करी थी क्या गरीबी को हटाने का कोई वादा है, तो 10 साल में कितने हजार वो वहां से आंकड़ा शुरू होगा। लेकिन आपके ऊपर एक सवाल है कि लीडरशिप जो है परिवारवाद से मुक्त होनी चाहिए अगर दो का आप सपना देखना चाहते हैं तो।
नहीं, लीडरशिप में जो बातें नीतियों से बननी है, जो सही विमर्श से चीजें खड़ी होनी है, उसमें परिवारवाद आपको कहां बाधा लगता है? मैं ठीक है, वो बात आपका एक एंगल है, लेकिन जिन मुद्दों पे मैंने आपसे सवाल खड़े किए, क्या उन मुद्दों में परिवार की बाधा लगता है आपको?
है?
विजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर एक ही परिवार के पांच लोगों का एक विजन है कि हमें सत्ता में आना है, जैसे भी आना है, तो वो विजन देश के लिए क्या कर रहा है सर? आगे जाके वो पांच लोग पंद्रह भी हो जाएंगे, बीस भी हो जाएंगे, तो क्या परिवार देश को चलाएगा या देश के लोग, देश की जनता और देश का जो विजन है आगे के लिए वो चलाएगा?
देश की जनता ही देश को चलाएगी, उसी देश की जनता ने उन लोगों को चुन के भेजा है। और हम इस बात को करते हैं कि जिन समाजवादियों के हम नेतृत्व करते हैं, हम उनके नुमाइंदा बन के खड़े हैं, पूंजी के विकेंद्रीकरण का नाम समाजवाद है और समाजवादी दर्शन और समाजवादी विचार हमेशा इस देश को देता रहा है। हम उस मुद्दे पे मैंने आपको रखा कि जिन विचारों पे हम,
चेहरे पे मुस्कान आ गई इनके। जी हाँ, क्या सवाल, सवाल का जवाब मुझे मालूम है, आप पूछेंगे क्या? जी बोलिए, मैं मुझे मालूम है, मतलब just a minute, wait a minute, no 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 no, let him let him let him let him.
बोला पूंजी के विकेंद्रीकरण का जो नाम है वो समाजवाद है और सत्ता के एकत्रीकरण का नाम भी समाजवाद है। अब 42 लोग एक परिवार से थे एक समय में सत्ता में, तो दिन माड़े हैं भी थोड़े, तो पांच है सांसद।
मैं मैं डिबेट यही रोक रहा हूं, यही डिबेट रोक रहा हूं क्योंकि ये असंतुलित है, संतुलित होने दीजिए, आरजेडी को आने दीजिए। जी
मैं इस बात से पूरी तरह इत्तेफाक रखता हूं कि लोकतंत्र में सभी समाज के लोगों को हिस्सेदारी बराबर मिलनी चाहिए और समाजवादी पार्टी ने जाति जनगणना का मुद्दा इसीलिए लेके आए थे क्योंकि सब जातियों की संख्या पता चले, उनकी शिक्षा पता चले, उनके रोजगार पता चले। ये बात जो एक एक्सरे करने की समाज की जो एक योजना थी, हम ये चाहते थे कि इस देश को अगर विकसित राष्ट्र बनाना है तो किसके पास क्या है, क्या नहीं है, कहां से आएगा, कितनी परिस्थिति कैसी है। समाजवादी शुरू से इस बात को मांग करते रहे। हम ये चाहते हैं कि समाज का पूरा एक्सरे हो और सबको बराबर हिस्सेदारी मिले और वो पिछड़ों के बराबर है।
जी, सबको बराबर बराबर, राइट राइट राइट, सबको बराबर हिस्सेदारी मिले, यानी जातिगत जनगणना की बात पे वो धीरे से आगे दो सैंतालीस का सपना एक्सरे समाज का होता हुआ, लड़े यंगस्टर्स भी सवाल पूछे। जी वेरी क्विक, नाम बताओ अपने बेटा, कहां से आना हुआ?
नमन शर्मा। सर नोएडा से ही।
नोएडा से। क्या काम करते हो?
सर जर्नलिज्म, Greater Noida.
रहने वाले कहां के हो? Greater Noida. ये मैं सब चीजें पूछता हूं जरूरी भाई, इसको बुरा ना मानना, कोई जनगणना नहीं कर रहा हूं जी। अब बोलो,
इनके इनके बयान पे मैं कहना चाहता हूँ, rahul gandhi ने दो जी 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 जी
समाजवादी पार्टी के। हाँ जी,
कोई बात नहीं, छोटा भाई है।
मैं यही बताऊंगा क्योंकि अभी india alliance है साथ में, क्योंकि इन्होंने इनके akhilesh yadav जी ने संसद में कहा कि अभी तक जाति जनगणना नहीं हुई है, इसीलिए जो हमारे देश के युवा हैं, देश के लोग हैं, उनके साथ अन्याय हुआ है।
हाँ
लेकिन इन्हीं को मैं बता देना चाहता हूं, 2004 में rahul gandhi जी का एक बयान है जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे देश में जाति के हिसाब से जनता को नहीं बांटना चाहिए, और आखिरी कास्ट सेंसस हमारा 1931 में हुआ है। तो इसका मतलब क्या मैं ये समझूं कि कांग्रेस के राज्य में हमारे साथ अन्याय हुआ है?
ठीक है,
मैं मैं इस पे आप हमसे जानना चाहते हैं ना?
मैं एक छोटा सा मैं मैं उत्तर दे
हाँ, मेरा ये एक सवाल है कि जाति जनगणना, rahul gandhi जी का जो बयान था 1931 के बाद का, जाति जनगणना समाज के लिए बेहद जरूरी है। राहुल जी का भी क्या है, आप एक कॉमन परसेप्शन में ये देश जातियों का है और जाति से बाहर यहां सम्मान और अपमान भी जाति के हिसाब से मिलता है समाज में। हम कोई बात किसी घाव पे, जख्म पे पर्दा डाल दें, उससे जख्म ठीक नहीं होता। जख्म को खोल के इलाज करके ठीक करना चाहिए।
अखिलेश जी का, अखिलेश जी, अखिलेश जी का एक बयान है, बहुत अखिलेश कटियार जी का ही बनिया है बयान, और वो ये कहते हैं कि जाति जो है सच्चाई है, उससे आप मुंह नहीं मोड़ सकते, ये आपने डिबेट में कहा है जी।
हम एक बात इस पे आगे कहते हैं कि समता बिना समाज नहीं है और बिन समाज जनराज नहीं है, और जिसमें समता की चाह नहीं वह बढ़िया इंसान नहीं है।
राइट, ठीक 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 है, मैं, मैं बहुत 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 क्लिष्ट नहीं डिबेट करूंगा क्योंकि बहुत आसान सी, बहुत सरल रखनी है मुझे जी। मलूक साहब, बगैर बगैर किसी किसी को पूछे बगैर सबसे पहले मैं आप सर आलोक जी, आलोक जी, आलोक
देखिए देखिए
केवल दो सेंटेंस बोल देता हूं।
मैं ऑफकोर्स आप बोल दिएगा जी।
देखिए, जो अभी आलोक जी ने, कांग्रेस के प्रवक्ता जी ने कहा 370 नहीं हटा, तो मैं सीधा प्रश्न है, फिर दो साल पूरे देश में हंगामा क्यों करा के 370 क्यों हटाया गया? दूसरा, समाजवादी समाजवादी पार्टी के जो प्रवक्ता हैं उन्होंने भी कहा नेताओं से चलती है पर असलियत में नीतियां बननी चाहिए। अभी तीन दिन पहले नीति आयोग की मीटिंग थी जहां मुख्यमंत्रियों को बुलाया गया था, और दो हज़ार सैंतालीस के लिए जब बहुत सारे लोग रहेंगे भी नहीं हमारे, हम में से नीतियां बनाने के लिए आ रहे थे, तो कांग्रेस सो कॉल्ड India गठबंधन के मुख्यमंत्रियों ने क्यों बहिष्कार किया? ये दो प्रश्न सीधा सीधा छोड़ रहा हूं इनके लिए। तीसरी बात, मैंने देखा है ज्यादातर एंकर प्रश्न पूछते हैं, यह नई परंपरा चली है, विपक्ष के लोग सारे के सारे एंकर से प्रश्न पूछते हैं आजकल, ये क्या खेल है?
देखिए भूमिका हमारी भी होगी, मैं इससे बच नहीं सकता। दो हज़ार सैंतालीस में भूमिका हम लोग की भी होगी, और हम अपना काम कैसे कर रहे थे आलोक?
लास्ट बात, लास्ट बात, लास्ट लास्ट बात, लास्ट बात, लास्ट बात, लास्ट बात, क्या बगैर नीति आयोग की मीटिंग में जाए बगैर, देश के लिए काम करे बगैर, देश की जनता के लिए काम करे बगैर एक नए भारत का निर्माण या एक शक्तिशाली भारत का निर्माण बगैर नीति आयोग के क्या कर सकते हैं?
I agree.
ये
आलोक जी, अगर वो संस्था है, उसको उस पे उस पे ट्रस्ट है और सारे लोगों का ट्रस्ट है, वो बनी इसीलिए नीति निर्धारण के लिए, तो उस पर सबका ट्रस्ट है और उसके बगैर तो माइनस नहीं कर सकते।
तो फिर क्यों, फिर तो, तो सीधा प्रश्न जैसे ये पूछ रहे हैं आपसे, सीधा प्रश्न मेरा भी आपसे, तो आपसे सिर्फ ये पूछ रहे हैं सीधा प्रश्न, क्या बगैर नीतियों के बनाए हुए,
बहुत छोटा सा उत्तर दे देता हूं उसका, मैं छोटा सा उत्तर दे देता हूं।
इधर ला दीजिएगा, हम हमें घुमा के पूछ रहे हैं तो हम सीधे ही बात कर लेते हैं।
बगैर नीति आयोग में जाए हुए क्या देश को आगे बढ़ा सकते हैं ये, या रुकावट डालते हैं देश को आगे बढ़ने में ये?
ये सवाल है, ये ठीक, ये सवाल सवाल मैंने अपने पास रखा। जी आलोक जी,
देखिए, एक शब्द आया ट्रस्ट। नीति आयोग की बैठक में अगर ट्रस्ट नहीं होगा, बजट अगर दो राज्यों के लिए आएगा, अगर जीएसटी का पैसा राज्यों का डिले होगा, अपोजिशन पार्टीज की जहां सरकारें हैं उनके साथ भेदभाव होगा, तो स्वाभाविक है कि ट्रस्ट टूटेगा, और ट्रस्ट टूटेगा तो नीति आयोग जैसी संवैधानिक संस्था की क्रेडिबिलिटी गिरेगी, और यही संविधान को खतरा है। इसीलिए हम बार-बार कह रहे हैं कि संविधान खतरे में।
दस साल पहले सब ट्रस्ट था, दस साल के
ये जवाब देना
एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन सब जी।
अंदर ट्रस्ट टूट गया। जी ऑफकोर्स आपको सर, जी ऑफकोर्स आपको दिया।
देखिए, अगर नीति आयोग में नीतियां बन रही हैं उन्नीस सौ दो हजार सैंतालीस के लिए नए भारत की, तो बाइकॉट, संसद चलती है तो बाइकॉट, संसद में बिजनेस की मीटिंग में क्या सब्जेक्ट रखे जाए तो बाइकॉट, देश में और कोई नीति बनती है तो बाइकॉट। ये बाइकॉट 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 करना चाहते हैं। एक बात और इसमें सीधा कि इन्होंने कहा कि 10 साल कुछ नहीं हुआ, तो क्या लोकतंत्र प्रजातंत्र को ये मानते हैं? कांग्रेस 44 पे सिमट गई और दूसरी बार 52 पे सिमट गई, तो क्या ये ये मानते हैं कि देश की जनता बेवकूफ थी जिन्होंने इनको कम रखा, या nda को या बीजेपी को ज्यादा रखा?
Very well said, very well said sir, मैं दे दूंगा जी।
छोटा सा उत्तर, छोटा सा उत्तर।
अब मैं आरजेडी को दे दूं, एक मिनट, आरजेडी को दे दूं, उसके बाद then पैनल मैं मैं दे दूंगा, मैं आपको भी दे दूंगा।
हमने प्रदेशों की और बजट की बात करी थी।
आरजेडी
दो हज़ार सैतालीस, दो हजार से नहीं नहीं नहीं, सपना देखिए, हम भी देखते हैं, हम भी चाहते हैं कि हमारा एक सेकेंड, हम बोलना शुरू किए, आप टोक रहे हैं, हमें बोलने दीजिए।
का सपना देख रहे हैं। हाँ, अरे आप आप बहुत मेच्योरिटी के साथ दिखेंगे वहां। अरे मैं क्यों टोकने वाला,
हम चाहते हैं, हर कोई देश का चाहता है कि ये देश नंबर वन पावर बने पूरे वर्ल्ड में, लेकिन कैसे बनेगा सर? दो हज़ार सैंतालीस बस चिल्ला देने से बनेगा? आप इन इनकम इक्वालिटी की बात क्यों नहीं करते हैं? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हम कहां पर खड़े हुए उसकी बात क्यों नहीं करते? मैं तीन चार बस उदाहरण देना चाहती हूँ। एक उदाहरण जी ट्वेंटी का, पूरे कंट्री को, देश को बुलाए क्या आओ हमारे देश में, वर्ल्ड के टॉप कंट्रीज को बुलाया हमारे देश में, और यहाँ पर देखो और ग्रीन कवर से झोपड़ियों को, झुग्गियों को छुपा दिए। ये क्या आप गरीबी को छुपाकर दुनिया में यह दिखाना चाहते हो कि हम कितना बड़े इकोनॉमिक पावर हैं? और दूसरा बात, अभी जो एक दिल्ली में एक कोचिंग सेंटर में बेसमेंट में जो तीन बच्चे मिले, लैक ऑफ Infrastructure जो फैसिलिटी है, और उसको कैसे एनओसी दिया जाता है, पूरी तरीके से दिखाया कि दिल्ली में चलने वाली जितनी भी कोचिंग सेंटरें हैं कैसे चल रही हैं। वो तो एक दिखा, लेकिन सारे कोचिंग सेंटरों का यही हाल है। जब तक कुछ होगा नहीं इनका ध्यान जाएगा नहीं। अभी आएंगे स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, इनकी जिम्मेदारी है, करेंगे। लेकिन मैं तीसरा एग्जाम्पल जो उत्तर प्रदेश में हुआ, 121 लोग हाथरस में मारे गए, 121 लोग जो बाबा में, अगर वो हेल्थ फैसिलिटी वहां पर होती तो कितनी जानें बच चुकी होती। एम्बुलेंस नहीं था, हॉस्पिटल नहीं था, हॉस्पिटल पहुंचे तो डॉक्टर नहीं था, सिलेंडर नहीं था, कुछ नहीं था, और एक 121 जानें चली गई। ये उत्तर प्रदेश का हालत है। और दो सौ दो हजार सैंतालीस की बात करते हैं आज, आप आज की बात करिए, आप आज के एजुकेशन सिस्टम की बात करिए, आज के हेल्थ फैसिलिटी की बात करिए, आज के Infrastructure की बात करिए। जब आप जी रहे हैं दो हजार सैंतालीस में आप नहीं होंगे, हम जैसे हो सके कई लोग नहीं होंगे, लेकिन उसकी बात आप नहीं करते हैं, आप गुमराह कर रहे हैं देश को।
जी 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 जी, मैं मैं आ रहा मैं आ रहा मैं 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 आ गया, मैं आ गया, मैं मैं बिल्कुल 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 ऑफकोर्स मैं मैं वाजपेयी जी का टर्न है, वाजपेयी जी का टर्न मैं दे दूंगा। मैं डिबेट एक्चुअली मैं डिबेट नहीं है, मैं दे दूंगा, मैं दे दूंगा। हाँ जी, क्या नाम है साहब?
सर मेरा नाम मुकेश कुमार
पर ये सब्र भी रखना पड़ेगा कि मुझे आता है, मैं बोल सकता हूं, लेकिन मैं नहीं बोल रहा हूं। इन्होंने सब बोला, बाबा पे नहीं बोला,
नहीं, बाबा पे, बाबा पे क्या, आप दो हजार सैंतालीस की बात करते हैं, development की बात करते हैं, हम मेडिकल
बाबा नहीं, कोई बात नहीं, ये it's your view, it's your view point, your your view point. Ji ji,
जी, मेरा
फैसिलिटी की बात करते हैं, Infrastructure लैक की बात करते हैं, उस पर जवाब नहीं दे रहा ये।
राइट राइट राइट, आपने बहुत अच्छा ह्यूमन इंडेक्स, मैं
लेकिन सैंतालीस तक कोई रहेगा कौन नहीं।
मेरा नाम मुकेश कुमार है, मैं दिल्ली लाज
जी जी जी, आराम से आराम से आराम से जी, चर्चा है बहुत संयत से चल रहा है, कोई बहस नहीं हो रही। जी, नाम
मेरा नाम मुकेश है, मैं लाजपत नगर दिल्ली से रह,
क्या काम करते हैं आप साहब मुकेश जी?
मैं एक ऑयल फील्ड कंपनी में काम करता था, आउट ऑफ India भी मैं रह के आया हूँ, साइप्रस में भी रहा हूँ, बहुत देशों में भी रहा हूँ मैं।
जी।
और मैंने वहाँ साइप्रस में देखा, इतना सुंदर देश है, गरीब आदमी भी जो है ना वहाँ झाड़ू लगाने वाला, वो अपनी उसके पास गाड़ी है, अपना बंगला है, अब उसके बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ते हैं, और शाम को उसको आप पहचान नहीं सकते कि वो मैनेजर है या झाड़ू लगाने वाला है।
ठीक, जी बिल्कुल जी।
ठीक है, मैडम बोल रही है कि उसने ये किया, यूपी में ऐसे हो गया, बिहार में वहाँ ये हो गया। ये बिहार का बताएं, बिहार में क्या, मैं रहता हूँ बिहारियों के साथ, मैं ऑयल फील्ड में जब काम करता हूँ ना, दुनिया भर के मजदूर मेरे साथ काम करते हैं, बिहार के होते हैं, आउट ऑफ India में भी नौकरी करते हैं वो लोग, वहाँ से पैसा बिहार भेजते हैं। आज से नहीं, मैं फोर्टी सेवन साल मेरी एज हो गई, इतने सालों से मैं देख रहा हूँ, वो पैसा बिहार भेजते हैं, बेचारों की हालत इतनी बुरी होती है, बाद में फिर आते हैं नौकरी करने, उनके घरों में ये हो गया, कभी वो हो गया, लूट मार हो।
ठीक, सवाल सवाल, हाँ, सवाल यहां से यह निकाला, मैं बैठा रहा हूं आपको, सवाल मैंने यह निकाला कि पलायन जैसे शब्द जो हैं, जो चाहे वो इंटरस्टेट हो चाहे देश के बाहर के पलायन हो, दो हज़ार सैंतालीस में हम ऐसे ऐसे मुल्क बने जिसमें हमारे पास हर हाथ को देने के लिए काम हो, ये ऐसा मुल्क होगा तो सशक्त bharat नजर आएगा। वाजपेयी जी, मैं ब्रेक लेने के लिए कहा जा रहा था मुझसे, लेकिन मैं नहीं ले रहा हूं ब्रेक, आपको बुलवाऊंगा पहले, उसके बाद ब्रेक लूंगा। जी पहले बोलिए। जी
देखिए देखिए, आधे घंटे की बहस हो गई, सबके विचार आए और उस विचार में विपक्षी साथियों के विचार क्या आए हैं कि 10 साल में ये नहीं किया, ये नहीं किया, ये नहीं किया, सिर्फ एक बात ये नहीं कहा कि दो सैंतालीस का जो सपना मोदी जी देख रहे हैं या सरकार देख रही है, उसमें कोई योगदान आप दोगे?
जी, हाँ,
उसमें कोई सजेशन दोगे?
सवाल तो मैंने पहले यही पूछा था,
हाँ, तो नहीं दिया आज तक, कोई जवाब नहीं दिया इन्होंने। मेरे साथी ने यह जरूर कहा कि नीति आयोग की मीटिंग में अगर आप नहीं आओगे तो कैसे नीतियां बनेंगी? बाहर आओगे मीटिंग छोड़ के और कहोगे मेरा माइक बंद कर दिया, सिर्फ पॉलिटिक्स करोगे। देखिए, कंठ विपक्ष क्या है, संविधान की जो जिम्मेवारियां हैं वो सत्ता पक्ष की भी है और विपक्ष की भी है।
ऑफ कोर्स।
देश की 140 करोड़ जनता जो है वो विपक्ष को विपक्ष का रोल करना है, हमको सत्ता का रोल करना है, लेकिन ये सहयोग नहीं करेंगे। हमारा विजन तो क्लियर है, हमने तो 10 साल में भी करके दिखाया। फिफ्थ लार्जेस्ट economy इसी सरकार ने बना के दिखाई है और टारगेट ये है कि विश्व गुरु बनना है और थर्ड लार्जेस्ट economy बन के हमको दिखानी है। किसानों के लिए हम कानून लेके आए, बहुत सुंदर कानून थे जिससे विश्व के साथ सब समतल होके हम चल सकते थे, लेकिन इन्होंने ऐसा माहौल बनाया, ऐसा भड़काया, हमने जनता के हित में वो कानूनों को वापस लिया। लेकिन उसके बावजूद प्रधानमंत्री सम्मान निधि हमने लागू की किसानों के लिए और 20 लाख करोड़ रुपया अब तक हम दे चुके हैं। युवाओं के लिए इस बार बजट में देखिए हमने अलग से सारी जी जी जी
अच्छा वाजपेयी जी, एक बात बताइए ईमानदारी से, क्योंकि आपके पास आखिर में आया हूं मैं, ब्रेक लूंगा इसके बाद। देश में बेरोजगारी के बारे में जो बेरोजगारी के आंकड़े हैं, जो बेरोजगारी की दर है, उस पर सवाल नहीं, उसको उसको टैकल, देखिए सवाल बहुत ही निश्चित तौर से भाई टैकल किए हुए हम आगे दो हज़ार सैंतालीस का सपना कैसे देख लें?
बहुत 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 बढ़िया सवाल है, एक सेकंड, बहुत बढ़िया सवाल, बहुत। 2014 में ही आते हमने सबसे पहला कार्यक्रम किया, स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री अलग से बनाई, क्योंकि हमारी जानकारी में ये समस्या आई कि अगर आप स्किल लेबर नहीं करेंगे, स्किल नहीं करेंगे आदमी को, तो कैसे रोजगार मिलेगा। और उसके स्कीम के चलते हुए हमने ये क्या कौन से खोले, वो खोले ना एक वो, नहीं नहीं वो एक और खोला बच्चों के लिए जो लोन वगैरह, मुद्रा
डेवलपमेंट सेंटर।
मुद्रा लोन, मुद्रा लोन, मुद्रा लोन का पैसा बढ़ाया।
मुद्रा मुद्रा लोन अलग से बनाया, पैसा दिया उनको बकायदा, और इसीलिए इस बजट में किया।
हाँ मैं मैं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल सही है, बिल्कुल फैक्ट एंड फिगर्स के साथ है।
सवाल यह है, सवाल यह है कि दो में अगर विजन नहीं होगा, साथी ने ठीक कहा कि नीतियां चाहिए, उसके लिए नीति बनाने के लिए विजन चाहिए, और विजन मोदी जी की सरकार का है और उसी में काम कर रहे हैं। कंट्रीब्यूशन आपका क्या है ये आपको देश की जनता को पता।
मैं इसी के सामने इसे ब्रेक से पहले सवाल रख रहा हूं, जितने लोग बेरोजगारी है, बेरोजगारी है आलोक जी, सबके सामने सवाल है, आपके सामने भी है, उसमें तिरासी फीसदी युवा है, तिरासी फीसदी युवा है और आंकड़ों के साथ खड़ा हुआ है। और जो इसमें अनस्किल्ड है उसका प्रतिशत कम है, तीन दशमलव चार के आसपास है, लेकिन जो स्किल्ड है उसका प्रतिशत ज्यादा उनतीस के आसपास, फीसदी के आसपास है। और ये चौंकाने वाला आंकड़ा है कि स्किल्ड अनस्किल्ड, हाँ हमें मालूम है कि आपने बजट में बात की, लेकिन दो हज़ार सैंतालीस का जब सपना देखेंगे तो कॉपी तो सारी पलटी जाएगी, इधर से भी पलटी जाएगी, उधर से भी पलटी जाएगी। क्या नाम है तुम्हारा?
प्रज्ञा मिश्रा। क्या उम्र है तुम्हारी?
उन्नीस साल।
उन्नीस साल, दो हजार सैंतालीस, यानी बीस साल और मान ले, बीस, बाईस साल और, तेईस साल और, है ना, तेईस साल बाद, ठीक है, हाँ सही है। तो तुम उस समय होगी लगभग बयालीस की। तो कैसा देखना चाहती हो bharat, तो किस तरह का bharat, ये जानना चाहते हैं सारे लोग।
सर मैं सबसे पहले तो एजुकेटेड bharat देखना चाहती हूँ, जिसमें जो मतलब उसमें ये ना देखा जाए कि बच्चा गरीब है कि अमीर है, हर बच्चे को एजुकेशन मिले, वो हाँ समान अवसर, क्योंकि एजुकेशन जो होता है ना सर, वो विकसित bharat की, वो विकसित देश की नींव है।
अवसर, समान अवसर, न्यू,
अब उसी साइड उसी, उसी तरफ हम देखें तो आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है ये नीट का स्कैम हो रहा है, कहीं कोई पेपर लीक हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है, तो सर इससे बच्चों के भविष्य पे बहुत बड़ा असर।
राइट, ऐसा bharat जिसमें समान अवसर हो। युवा के कुछ सवाल है जी, ऑफ कोर्स बीजेपी से।
मैं मैं बस दो मिनट लूंगा, कुछ बातें पहले पैनल पे भी आई और कुछ साथियों के जवाब।
हाँ श्योर, हाँ जी, हाँ,
पहली बात तो अभी नीति आयोग की मीटिंग को मिस करने का जो बहाना इन्होंने बताया, उन्होंने कहा कि सारा पैसा जब बजट में दो राज्यों को दे दिया जाएगा तो हम कैसे जाएंगे।
मैंने शब्द नहीं बोला सारा मैंने नहीं कहा सारा पैसा उनको दे दिया।
अड़तालीस, आपने बोला आप वापस जाएंगे, वापस जाएंगे, आप पूरे बजट का अगर दो राज्यों को पैसा दे दें।
यही दिक्कत है इनकी कि झूठ बोलने में एक मिनट लगाते हैं।
चलिए मैंने गलत बोला होगा, दर्शक देख लेंगे, रिकॉर्डिंग में जाएंगे, पीछे देख लेंगे, मैं जवाब दे देता हूं।
एलोकेशन ऑफ द मनी, हाँ जी,
अड़तालीस लाख करोड़ के बजट में एक लाख करोड़ अगर दो राज्यों को दिए जाएं, और वो भी इस तर्ज पे, क्योंकि आंध्र प्रदेश को जो दिया गया वो एक्ट के तहत है जो कांग्रेस पार्टी लाई थी, और बिहार को जो दिया गया वो देश से बाहर की स्थिति के कारण है, नेपाल से होने वाली फ्लडिंग के कारण, उसको बहाना बना करके देश के नीति निर्धारण की सबसे बड़ी बैठक में ये लोग नहीं जाएंगे।
छोटा सा उत्तर दूंगा।
पहली बात, मैंने दो मिनट मांगे थे पहले ही, सुन लीजिए आप। दूसरी बात, इन्होंने भी बात कही, मैं एक छोटी सी बात आपको बताता हूं। हमने viksit bharat की बात करी, हालांकि मैं आपत्ति पहले भी थी, stand up India startup India कहते कहते आलोक जी कहने लग गए लेटो India बैठो India. India के साथ ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए।
लेटो नहीं, मैंने लेटअप India कहा, बैठअप India कहा, economy रेंग अप India भी कहा मैंने कि economy रेंग रही है।
ये अगर सप, ये सपने अगर देखे जाएंगे, आलोक जी सुनने की क्षमता रखिए, हिम्मत रखिए। अब एक मिनट ले रहा हूं, सुनने की हिम्मत रखिए। अगर देश में सपना देखा जा रहा है कि दो हज़ार सैंतालीस में bharat विकसित हो, तो इस सपने में कुछ गलती है क्या? आप मुझे कांग्रेस का एक स्टेट बताइए जिसने यह कहा हो विकसित हिमाचल प्रदेश दो हज़ार सैंतालीस, विकसित छत्तीसगढ़ है, विकसित राजस्थान है, विकसित विकसित हरियाणा है, एक राज्य बताइए।
अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल है भाई
bharat विकसित दो हज़ार सैंतालीस में, मैं बस पूरी कर दूं अपनी बात, bharat विकसित दो हज़ार सैंतालीस में एक स्वप्न देख रहा है, सभी राज्य साथ चलना चाहते हैं, पर कांग्रेस और india alliance पचा नहीं पा रही कि विकास हो कैसे रहा है।
सिद्धार्थ, अच्छा सवाल है,
मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, दस साल के अंदर जब इनकी सरकार थी, हमारे सभी राज्यों को अवार्ड मिला करते थे इनकी सरकार से। गुजरात को मिला गुजरात मॉडल के लिए, मध्य प्रदेश को मिला हाईएस्ट पल्सेस के लिए, छत्तीसगढ़ को मिला न्यूट्रिशन के लिए। दस साल में बताइए इनके किस स्टेट को मॉडल मिला, क्या विकास कर दिया इन्होंने। साठ हजार करोड़ कर्नाटक को दिया था, यूपीए ने साठ हजार करोड़ कर्नाटक को दिया था, nda ने दो लाख तीस हजार करोड़ दिया दस साल के अंदर। क्या हालत कर दी कर्नाटक की, वहां पे बस के फेयर्स बढ़ाने पड़ रहे हैं, पेट्रोल का प्राइस बढ़ाना पड़ रहा है, झूठ बोल के खटाखट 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 करते रहेंगे पूरे दिन, उसके बाद कोई परिणाम उसका निकलता नहीं। ये अगर इनकी सच्चाई है तो viksit bharat ऐसे नहीं बनेगा। ये viksit bharat बनाने के लिए सबको साथ आना पड़ेगा।
राइट आलोक, फिर इसके बाद आप
पिछले दस साल में हिंदुस्तान में पचास हजार सरकारी स्कूल बंद हुए, हमारी सरकार तो नहीं थी। नौ हजार स्कूल केवल अकेले गुजरात के अंदर बंद हुए।
लगभग एक मिनट रुक जा भाई, एक मिनट रुक जा।
कर्नाटक और हिमाचल में कितने स्कूल आए ये भी बताइए।
लगभग तेरह हजार स्कूलों में उत्तर प्रदेश के अंदर जहां खटाखट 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 डबल इंजन की सरकार चल रही है, वहां पर एक भी टीचर नहीं है। आपके पास आंकड़े अगर हो तो पूरा एक तरफा देखा करें, दूसरी तरफ अरे सुनो भाई जरा,
एक आंकड़ा मांग रहा हूं, आपने कितने स्कूल बनवा दिए?
आलोक आलोक जी वो गुजरात में, आलोक जी वो गुजरात के स्कूलों के बारे में कहते हैं कि जिस स्कूलों में परिधि में बच्चे कम थे उस स्कूल को मर्ज कर दिया बड़े स्कूल में, तो दैट वो जो आंकड़ा आप देते हैं वो बंद का आंकड़ा देते हैं, जबकि वो ये सरकार कहती है कि मेरे स्कूल के यहां पे चार बच्चों आते थे, कहीं तीन, उनको मिला के चार स्कूल को मिला के मैंने एक स्कूल कर दिया।
कुछ तो कागज पे लिख के लाए होंगे। दूसरे स्कूल के साथ।
वो ये
पिछले
हायर सेकेंडरी कर दिए, सीनियर सेकेंडरी कर दिए, उनको भी बंद में गिनते हैं।
कहते हैं clarification from that government, clarification from the government, बस बस उसके अलावा नहीं आप बोलिए।
दो एक एक दो हजार दो हजार बाईस में मोदी जी ने एक स्कूल में शूटिंग कराई थी गुजरात में, याद होगा, वो स्कूल भी टेम्परेरी कंटेनर में बनाना पड़ा था। अगर आपका इतना अच्छा गुजरात मॉडल था तो वो स्कूल क्यों बनाना पड़ा था और उसमें फिर एक्सपोज हुए थे।
अवार्ड तो आप ही ने दिया
इनके फोन में ही दिक्कत है,
वापस आता हूं मैं, फिर
था,
इनको व्हाट्सएप पे गलत चीजें आती हैं, फोन में दिक्कत है, इनकी गलती नहीं है।
वापस आता हूं। अरे भाई बहुत मीडिया में चला था और सारे देश ने देखा था।
ठीक है।
अब बात आती है नीट की। नीट के ऊपर एक एंटी, अरे भाई सुनिए ना, नीट से, नीट के एक मिनट बताइए, नीट के घोटाले के बाद विकसित भारत बनेगा क्या?
बात आई है, आपने क्या किया, विकसित भारत क्यों नहीं है उस पर भी बोलिए ना।
मुद्रा लोन का इतना झूठ बोला गया देश के अंदर, देश के
क्या झूठ बोला गया?
आप सजेशन, आप सजेशन दीजिए, नीट जैसे चीजें घटनाएं ना हो।
प्रधानमंत्री ने कहा, एक मिनट आप सजेशन मांगेंगे तो मैं सजेशन भी दूंगा, रुकिए जरा, रुकिए जरा, रुकिए जरा।
हाँ सजेशन दीजिए। हाँ
तैंतीस करोड़ लोगों को मुद्रा लोन दिया गया। फिर इनकी एक नेत्री थी, उन्होंने कहा चवालीस करोड़ लोगों को लोन दिया गया मुद्रा लोन। आप में से कितने लोगों को मुद्रा लोन मिला? हिंदुस्तान के अंदर छब्बीस करोड़ परिवार हैं, आप में से कितने लोगों को लोन मिला बताइए? मुद्रा लोन आप में से एक को भी नहीं मिला।
अपना ही सवाल अपना ही जवाब, कोई कहानी नहीं, कोई लेना देना नहीं, खुद ही कहानी बना के लाएंगे, खुद ही बोल देंगे।
मैं फिर कहता हूं, अगर छब्बीस, अगर छब्बीस, अरे भाई छब्बीस, प्रतीक जी बहुत टेक्निकल बात कर रहा हूं, छब्बीस करोड़ परिवार है तो इसका मतलब हर परिवार में दो लोगों को मुद्रा लोन मिल गया, आप में पचास लोगों में से एक को भी नहीं मिला। आप झूठ को समझिए, आप झूठ को समझिए।
जिसको चाहिए होगा वही तो लेगा, हर कोई जाकर नहीं
हाँ
मैं वही तो कह रहा हूं भाई, आपको नहीं पता तो क्या एक एक परिवार में दस दस लोग मुद्रा लोन चले गए क्या?
ले।
ये नहीं, वो ये कह रहे हैं कि ये वो ये कह रहे हैं कि झूठ ना परोसा जाए।
छब्बीस करोड़ परिवार है इस देश के अंदर। मैंने यही कहा कि झूठ, मैंने कहा, मैंने, मैं भी एक, मैं भी, मैंने यही कहा, अगर, अगर नहीं मेरी बात कोई झूठ है तो प्रतीक जी आप भी पकड़ सकते हैं।
हाँ बस यही, वो ये करेक्शन ये भी कर रहे हैं, देखिए करेक्शन ये भी कर सकते हैं कि झूठ ना बोला जाए, हाँ परसेप्शन ना बनाया जाए, बस बाकी आप बढ़िया आगे। बिल्कुल नहीं, आपने कहा, इन्होंने यही कहा, जब हमने मांगा नहीं तो हमको मिलेगा नहीं, ठीक।
नहीं नहीं आप पकड़ सकते हैं, आपको पूरा अधिकार है। मैंने, मैं फिर कह रहा हूं, छब्बीस करोड़ परिवार है और चवालीस करोड़ लोगों को अगर मुद्रा लोन मिल गया तो हर परिवार में लगभग दो लोगों को मिल गया। ये इतना बड़ा झूठ है, पहली चीज। दूसरी चीज आती है, अभी इन्होंने कहा कि साहब बिजली नहीं दे पाए थे। हिंदुस्तान में सात लाख गांव थे, बत्तीस हजार गांवों में बिजली थी। और अगर हमारा रिकॉर्ड देखेंगे साठ साल का तो उसके अंदर साढ़े ग्यारह हजार गांव को पर ईयर बिजली दी गई है और इनके समय पे केवल और केवल 1400 गांव प्रति ईयर दी।
आलोक जी, अब यहां पे हम टोकेंगे, आप रुकिए रुकिए, यहां पे हम टोकेंगे।
आप बताइए, बताइए जरा, बताइए।
नहीं रुकिए, नहीं नहीं, आप आप देखिए, एक मिनट, मैं मैं बिल्कुल,
मैं मैं तैयार हूं आपका उत्तर देने के लिए, टोकिया।
मैं झूठ पकड़ दूं?
मुझे नहीं, मुझे यह बताइए वाजपेयी जी, मलूक साहब, सारे लोग मौजूद हैं, मुझे यह सवाल का जवाब दीजिए।
हाँ
जो नीति का तो आप ही ने था, नीति आयोग की जो बैठक हुई उसका एजेंडे में क्या था?
देखिए, मैं वहां पर नहीं था, एजेंडा डिस्क्लोज नहीं।
मैं बताता हूं, मैं मैं बताता हूं, मैं बताता हूं उसके एजेंडे, मैं बताता हूं,
सुने ना यार, मेरे
नीति आयोग का एजेंडा नहीं पता।
अरे मैं बताता हूं, मैं सिर्फ ये मैं
देखिए, आप आप मेरे पहले मेरे पहले मेरे आंकड़े को काटिए कि मैंने बिजली के आंकड़ा गलत दिया है क्या, हाँ या ना मैं उत्तर दीजिए,
बताइए। अरे नीति आयोग का एजेंडा नहीं पता इनको, आंकड़े क्या बताएंगे? इनको नीति आयोग का एजेंडा नहीं पता, पूरे देश को पता है।
बताइए ना मुझे। अब मैं बताता हूं आपका।
मीटिंग से
अरे भाई देखिए प्रतीक जी,
प्रतीक जी,
प्रतीक जी नीति आयोग का एजेंडा नहीं पता और झूठ बोलने लग रहे हैं।
प्रतीक जी, प्रतीक जी,
मैं दे दूंगा आप मैं
देखिए देखिए, अभी अभी
प्रतीक जी, ये झूठ जो परोसा जाता है, ये जो झूठ परोसा जाता है लाल किले की प्राचीर से
सर अपोजिशन को ही बोलने दीजिए
अरे आप परोस रहे हैं यहां पे खड़े खड़े।
कि देश के अंदर बिजली,
सर, मैं यही कह रहा हूं, झूठ ना बोला जाए ना झूठ परोसा जाए। मैं कह रहा हूं नीति आयोग के एजेंडे में चौथे नंबर पे इलेक्ट्रिसिटी बिजली वितरण को लेकर बातचीत थी।
Yes yes,
तो क्या आफत आ गई थी? तो
तो क्यों आफत आ गई थी?
out in open. अरे आपको क्यों नहीं पता?
आप क्यों नहीं गए?
क्या आफत आ गई थी, थी तो हर एजेंडे में होती है, हर नीति आयोग के एजेंडे में होती है।
क्यों नहीं गए? मैं यही जानना चाहता हूं, क्यों नहीं गए? जी क्या करती हैं आप?
मैं हाउस वाइफ हूँ।
बहुत बहुत प्रणाम है आपको जी।
ठीक है, मैं जो ये बिजली की बात कर रहे हैं, मैं इनसे मैं इनसे पूछ रही हूँ कि जब बिहार में आरजेडी की सरकार थी, आप मुझे बताइए कितनी बिजली आती थी और आज चल के देखिए कितनी बिजली आ रही है। हर गली हर मोहल्ले में सड़क की हालत देख लीजिए, बिजली की हालत देख लीजिए, पानी की हालत देख लीजिए, खुद शर्म से आ जाएगी आपको।
बहन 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 देखिए, बहन बहन मैं रोक, मैं आलोक, बहन बहन नहीं sir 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 just give me a second, just give me a second.
पिछले तीन महीने के अंदर, पिछले तीन महीने के अंदर कितने पुल Bihar के अंदर गिरे पता है?
बहन ये सवाल नहीं था कि बीजेपी के शासनकाल में बिजली आ रही है या आरजेडी के, मैं ये सवाल ही नहीं था बहन। बहन ये था कि जब कल आपका पोता होगा तो क्या वो भी यही रोएगा? सवाल ये था। इस मुल्क की, इस मुल्क की उन्नति के लिए हम क्या आज की क्लास में जाएंगे या आज के क्लास में जाए बगैर मेरा काम चल जाएगा? अगर मेरा आज के क्लास में जाए बगैर काम चल जाएगा, हमें आपकी मीटिंग में अटेंड ही नहीं करनी, हमें आपके यहां जाना ही नहीं, तब तो ये बहस का ही मतलब बेकार हो, और उस हिसाब से तो मैं गोदी मीडिया हो गया फिर। हाँ जी, क्या जी, फिर से बोलिए।
ये भगोड़े कहे जाएंगे।
नहीं नहीं, ये भी नहीं, ये शब्द बिल्कुल खराब है ना, विपक्ष के लिए बोलना भी नहीं चाहिए, नहीं ये भी नहीं कहिए। ये इनको देखिए बहन जी एक बात सुनिए, इस मैंडेट को 24 का मैंडेट, 24 का मैंडेट,
अब वो कह रहे हैं लोग प्लांटेड है, बताइए।
24 का, कोई बात नहीं, मैंने तो मना कर दिया ना, ये शब्द हम इस्तेमाल ही नहीं करेंगे विपक्ष के लिए, ना मैं लूंगा। मैंने कहा 24 का मैंडेट या तो आप नहीं समझ पाए, या ये नहीं समझ पाए, या ये मुल्क क्या सोच रहा है ये नहीं समझ पाए। मलूक जी, मलूक जी,
देखिए सब सबसे महत्वपूर्ण बात है, विपक्ष के लोग कहेंगे कि झूठ बोल रहे हैं nda के लोग, मोदी जी झूठ बोल रहे हैं। और अगर एंकर ने कह दिया कुछ भी सच्चाई तो कहेंगे गोदी मीडिया, गोदी मीडिया, गोदी मीडिया, समझ नहीं आता। देखिए देखिए दो विपक्ष में से खड़े आरजेडी और कांग्रेस, इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने संसद में कहा कि बिहार को और आंध्र प्रदेश को जलेबी और पकौड़े दे दिए, और आरजेडी के लालू प्रसाद जी और राबड़ी जी ने कहा कि बिहार को झुंझुना दे दिया।
कोई बात नहीं,
तो इन विपक्ष में ही कौन सा सच बोल रहा, कौन सा झूठ बोल रहा, जो दूसरे को झूठा बताते हैं।
मैं प्रतीक जी दस सेकंड लूंगा, बिजली पे ही बात बोलनी है,
मैं इनको दे देता सर, इनको दे देते पहले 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 आरजेडी, आरजेडी।
जवाब दे दो।
मैं दोनों लोग का जवाब देना चाहती हूँ। एक ने बोला ये मोदी जी ही है जो देश को फिफ्थ economy बना दिए, और ये मोदी जी ही हैं जिन्होंने ब्रिटिश एरा से भी ज्यादा इनकम इक्वालिटी इनइक्वालिटी ला दी इस देश में। ये मोदी जी हैं कि हमारा बजट अड़तालीस लाख करोड़ का है, लेकिन 2024 और 25 के एंड तक, वित्तीय वर्ष के एंड तक हमारे ऊपर कर्ज एक सौ इक्यासी लाख करोड़ का हो जाएगा। हमारा जितना बजट है उसके उसे चार गुना ज्यादा हमारे ऊपर कर्ज हो जाएगा। ये मोदी जी ही है, ये मोदी जी हैं कि हमारा अड़तालीस लाख करोड़ के बजट में ग्यारह लाख करोड़ रुपए सिर्फ और सिर्फ ब्याज में देने जाने दिए जाएंगे, और वो मूलधन में नहीं ब्याज में दिए जाएंगे।
गलत बोल रही है,
और ये मोदी जी हैं, इसलिए मोदी जी का गुणगान इतना मत करिए। और बिहार को जो बजट मिला उसको बता देते हैं, वो सारे के सारे प्रोजेक्ट पहले से आवंटित थे, पास थे, और पैसा ऐसा नहीं कि केंद्र सरकार देगी, केंद्र सरकार फैसिलिटेट करेगी स्टेट गवर्नमेंट को कि
रुके भाई, एक मिनट बोलने दीजिए।
वहां मत आ जाइएगा।
वो मनी बोरो कर सके, चाहे वो एशियन डेवलपमेंट बैंक हो, वर्ल्ड बैंक हो, आईएमएफ हो, चाहे जहां से वो मनी बोरो कर सके, और वो घाटे में जाएगा। राज्य के फिस्कल डेफिसिट वो केंद्र सरकार के घाटे में नहीं होगा, वो राज्य बिहार सरकार के घाटे में होगा। कल का जो मुख्यमंत्री बनेगा उसके ऊपर ये कर्ज होगा, ये नीतीश कुमार जी के ऊपर कर्ज नहीं होगा।
ठीक, मैं आप जवाब आप जवाब आप भी जवाब दें कि दो हज़ार सैंतालीस का जो सपना देखा है वो विजनरी सपना जो है वो सपने को पूरा करने के लिए हम कितना और कैसे अपने को तैयार करें, कहां तक तैयार करें।
इस बात को
सर मेरा सवाल कंचना जी से है। अभी उन्होंने कर्जे की बात की, तो क्या हमें वो अभी हाल फिलहाल में India का डेट टू जीडीपी रेशियो क्या है वो बता सकती हैं, और ये बता सकती हैं कि हमारा प्राइस परचेज पैरिटी क्या है आ, और सीपीआई इंडेक्स क्या है, इसके बारे में ज़रा हमें अवगत कराएं। अर्थशास्त्र की बात चल रही है। दूसरा मेरा सवाल आलोक जी से है। इन्होंने शुरुआत में कहा कि जो रेल हादसे हैं वो बढ़ गए हैं, आंकड़ों के बड़े अच्छे जानकार हैं, तो हमें ये बताएं कि 2004 से लेकर 2014 तक कितने रेल हादसे हुए थे और 2014 से लेकर 2024 तक कितने रेल हादसे हुए हैं, आंकड़े बताएं।
एक बात बस मैं इनसे पूछता
मैं
अभी आंकड़े
हूं,
उत्तर देता हूं,
हम आपसे पूछेंगे ना तो आप किसी से जवाब नहीं मांग पाओगे और भाग जाओगे स्टूडियो छोड़कर।
अब आंकड़े, अरे सुनिए, अरे रुक जाओ, अभी रुक जाओ, मैं
अगर हम आंकड़े पूछ लिए तो, अगर
अच्छा, आ!
पूछ लेना
हम आंकड़े पूछ लिए ना, दस साल के आंकड़े हमने पूछ लिए,
मैं उत्तर दे देता हूं।
अब मेरे को, अब, अब मुझे जवाब,
दस साल के आंकड़े हमने पूछ
बोले
अभी खुद तो भागने को तैयार थी,
लिए तो ये ये स्टूडियो
कौन बोला था कि लड़ाई करने लगते हैं?
यहाँ पे आके खड़ी हो गई थी, मेरे को भगाने की बात कर रही है।
दस दस साल के आंकड़े
खड़ी हो
खुद तो यहां खड़े होकर बात कर रही थी।
पूछ लिए, हम यहाँ खड़े हो
अब आप
यही
सकते हैं। You are not
नहीं नहीं,
यही यही दिक्कत
to
अब देखिए आप
है।
decide, you are not to
भागना चाह रही हैं, कहां जाएंगी?
आप कहां जाएंगी?
decide, you are not to decide.
वहीं खड़े रहिए, वहीं खड़े रहिए।
हमने आंकड़े पूछ
नहीं कंचना,
अभी पकड़ी गई।
लिए ना तो आप भी छोड़ दोगे मैदान, ये भी छोड़ देंगे मैदान,
अब देखिए मैं दस सेकंड लूंगा।
कंचना, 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 आप बहुत अच्छी डिबेट करती हैं, पढ़ी लिखी डिबेट करती हैं, अच्छी डिबेट करती हैं, रिस्पेक्ट है आपकी।
ये भी छोड़ देंगे मैदान। और जो कह रही है कि हमारे बीजेपी, वो भी छोड़ देंगे मैदान। नहीं नहीं, अगर ऐसे ही आंकड़े पूछ
जी नहीं,
अब मैं
रहे तो मैं छोड़ देंगे
जब
बहुत महत्वपूर्ण बात बोलना चाहता
मैं उत्तर देता हूं,
पहले इनको इनको मौका देंगे, इसके बाद हाँ आपको कुछ बोलना है तो बोलिए उस सवाल पे। जी अगर सवाल पे बोलना है तो बोलिए,
नहीं। इनके सवाल पे हमें
मैं
हूं, जवाब ही नहीं है, कहां
बोलना है।
सवाल पे बोलता हूं,
से बोलेंगे? मेरे
इन
मैं सवाल से बोलता हूं।
को थोड़ा मौका दीजिए। अब मैं बस इतना बोलना चाहता हूं, एक बार, एक बार मैं इनसे इतना बोलना चाहता हूं, दो बातें बहुत झूठ की बोली गई, आपके शो को बहुत लोग देखते हैं, वो ठीक होनी चाहिए। डेट टू जीडीपी रेशियो हमारे भाई ने वहां पे बताया 86% है भारत का, 400% कनाडा, यूएस, जर्मनी, किसी का भी उठा के देखिए। जब देश की जीडीपी ज्यादा होती है तो कर्ज ज्यादा मिलता है, यह बच्चा बच्चा जानता है। आरजेडी वालों को कौन समझाए? मैं तो जिम्मेदारी नहीं ले सकता, पहली बात।
बीजेपी वालों को कौन समझाए जिन्होंने
अब दूसरी बात, अब दूसरी बात मुद्रा लोन के लिए कही गई। आलोक जी बहुत आंकड़ों के जानकार बन रहे थे, मुद्रा लोन की बात कही और उन्होंने कहा कि 40 करोड़ लोन दिया गया, और यहां पूछने लग गए आप में से कितनों को मिला मुद्रा लोन?
नहीं अर्थशास्त्र समझते हैं वो।
40 करोड़ यूनिक अकाउंट्स को नहीं दिया गया है। इस देश में स्टार्टअप उद्यमी करने वाले लोग, अगर मैंने इस साल मुद्रा लोन लिया तो अगले साल भी ले सकता हूं।
10 से 20 लाख किया गया। हाँ
हर साल का डेटा मुद्रा की वेबसाइट में मौजूद है, जाकर के देख सकते हैं, पर बात नहीं करेंगे।
मैं वेबसाइट, मैं
पर आंकड़ों की बात करनी है तो इतना बता दीजिए, तीन आंकड़े पूछ रहा हूं। 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाला, आपने कितनों को निकाला था? 3 करोड़ घर हमने दिया, आपने कितनों को दिए थे? 2.86 करोड़ लोगों के घर में हमने बिजली पहुंचाई, आपने कितनों को पहुंचाई थी? आज 80 करोड़ लोगों को राशन देने की सरकार ताकत रख रही है, इसलिए नहीं कि वो गरीब है, इसलिए नहीं कि उनको राशन चाहिए, इसलिए
25 करोड़ को इन्होंने गरीबी से निकाला, 25 करोड़ को निकाला
प्रतीक जी,
ताकि राशन की चिंता के बगैर वो अपने
इन्होंने गरीबी से। What a fraud
प्रतीक ji,
पैसे से अपने व्यवसाय को आगे बढ़ा सके।
data.
आपने कितनों को किया था?
प्रतीक जी, प्रतीक जी,
ये झूठ पे झूठ पे झूठ बोलते रहेंगे और विकास के नाम पे कुछ नहीं करेंगे, और उसके बाद खड़े होकर कहेंगे हम जानकार हैं।
राइट राइट तो आलोक जी, आलोक,
वाह क्या जानकारी है,
प्रतीक जी,
आलोक जी,
बड़ी जबरदस्त।
25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर लाने का जो आंकड़ा है वो पूरी तरह से भ्रमित करने वाला है। उसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि जो 5 किलो राशन दिया जा रहा है उसकी कीमत ऐड करके और उसको कॉस्ट में जोड़ दिया गया है, उसके आधार पर आंकड़ा निकाला गया है। इन्होंने कहा 3 करोड़ मकान बनाए, इनके मंत्री ने तो कहा था 4 करोड़ बनाए। पहले फैसला कर लीजिए कि कितने करोड़ बनाए।
आप किस पे खुश हैं?
मैंने दोनों आंकड़े नहीं, मैं अब मैं कह रहा हूं 3, मैं कह रहा हूं 3 भी नहीं।
चार में हैं? आप किस में खुश हैं? मनाए ना।
अब मैं अब प्रतीक जी, प्रतीक जी, प्रतीक जी,
प्रश्न ये था आपने कितने बनाए, एक बार नहीं बोलेंगे। आपके राज्य क्या कर रहे हैं, एक बार नहीं बोलेंगे।
आलोक, आलोक, आलोक,
प्रतीक जी, अब इन्होंने कहा कि एक वेबसाइट है जिसके ऊपर सारे आंकड़े हैं, मुद्रा लोन किसको मिला। न्यूज़ 18 के दर्शक जानना चाहते हैं, उस वेबसाइट का नाम बताइए
मैं अभी बताता हूं, रुको, ये खोल के बैठा हूं इनके लिए।
जिसके ऊपर लिस्ट हो।
Mudra dot O R G dot in, ये लिस्ट है, लिस्ट है, लाओ दिखाओ, ये देखो, देखो इधर आओ, दे, अरे देखो ना, खोल के बैठा हूं।
इस पे लिस्ट है, खोलिए लिस्ट को, लिस्ट को खोलिए, खोलिए लिस्ट को, हाँ खोलिए ना, खोलिए, खोलिए जरा।
ये कोई कैमरा इधर है क्या इनको दिखाने के लिए?
अरे भाई खोलिए ना,
ये देखो कहां, कौन से ईयर से शुरू करूं? 2000, ये अरे अरे ये देखो 2017-18, 2017-18, नंबर ऑफ पीएमएमवाई लोन सैंक्शन।
अरे भाई खोलिए तो सही, कोई सा एक इस साल का करंट ईयर खोल दो, हाँ खोलिए जरा। अरे नंबर नहीं पूछ रहा मैं, लिस्ट पूछ रहा हूं मैं, मैं लिस्ट पूछ रहा हूं, लिस्ट दिखाइए मुझे
अरे भैया मेरे, अरे भैया मेरे,
नंबर ना
आप।
तमाम बात हो गई,
ना ना आलोक, अरे
आप इस पर छुपाइए
तमाम बात अभी मैं बताता हूं,
आलोक,
आप लिस्ट यहां चलाइए इसमें ऊपर।
अब इनकी सच्चाई बताता हूं, अब मैं इनकी बात बताता हूं।
प्रतीक छुपाइए मत इनको, प्रतीक लिस्ट चाहिए आज
नहीं नहीं, अब मैं इनकी बात बताता हूं।
नहीं नहीं आलोक,
हमें।
अब नहीं,
आलोक, आलोक,
आज हमें लिस्ट चाहिए प्रतीक।
लिस्ट चाहिए सुनो सुनो, लिस्ट चाहिए मुझे तो ये बात संसद में कहो, मिल जाएगी।
आलोक, आलोक नहीं, आलोक, आलोक, लोन डिस्पर्स, लोन डिस्पर्स अमाउंट लिखा जाएगा, लोन डिस्पर्स अमाउंट लिखा जाएगा, एंड फॉर
मैंने कहा, मैंने,
ये कैसी बात हुई?
दैट
मैं फिर कहूंगा, क्यों लिस्ट क्यों नहीं होनी चाहिए?
अरे
लिस्ट क्यों नहीं होनी चाहिए?
you will get the list.
आलू, अरे
तो उसके लिए प्रॉपर आप उसमें जाइए, आप आरटीआई, आप आरटीआई करिए, आप आरटीआई करिए, जाइए, ले लीजिए।
क्यों नहीं होनी चाहिए? कहां जाइए बताइए तो सही, कहां जाइए बताइए तो सही, कहां जाइए?
लोन डिस्पर्स,
अरे इन्होंने कहा एक
मैं बताता हूं कहां मिलेगी,
लोन डिस, सुनो,
वेबसाइट है उसके ऊपर लिस्ट है।
मैं बताता हूं कहां मिलेगी, मैं बताता हूं कहां मिलेगी, मैं बताता हूं कहां मिलेगी।
प्रतीक जी, इन्होंने कहा लिस्ट है, मैंने कहा लिस्ट दिखाइए, लिस्ट है तो मांगिए इनसे, लेकिन आप नहीं मांग पाएंगे।
अरे लिस्ट बता रहा हूं कहां मिलेगी, मैं बताता हूं। डिबेट, डिबेट की शुरुआत में, डिबेट की शुरुआत में, अरे
अरे हम तो सब मांग लेंगे, अरे
मांगिए ना फिर,
मैं बता रहा हूं,
हम ही मांगेंगे क्योंकि आप तो बाइकआउट कर रहे हैं,
मांगिए ना, मांगिए ना,
मैं बता रहा हूं, मैं
मांगेंगे हम ही,
मांगिए ना,
मानता हूं, मैं
यस
लिस्ट मांगिए ना,
मानता हूं, मैं, अरे मैं बता रहा हूं लिस्ट कहां है,
मांगेंगे हम ही।
मांगिए ना लिस्ट,
सुनिए ना। अरे गुस्सा मत हो,
Everybody will keep quiet,
मांगिए ना लिस्ट।
गुस्सा मत हो, बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं, मैं,
everybody, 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 please please.
झूठ के झूठ परोस दिए और मीडिया कवर अप करता
मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं। अब
मांगे गए
चला गया।
सुनिए, सुनिए, अब मैं।
आलोक, मांगेंगे तो हम ही, आप तो सिर्फ बाइकआउट करेंगे।
मैं प्रतीक।
आज अभी सैंतालीस का सपना इतनी जल्दी ना पूरा होने वाला, कॉमा फुल स्टॉप के साथ फिर मुलाकात होगी। Thank you so much. आज अभी बस सिर्फ इतना।